आपका मन सदा शुद्ध प्रेम से भरपूर रहे आपका मन शुब भावनाव से भरपूर रहे और परमात्मा के आशिरवात का हाथ सदा आपके मस्तक पर रहे इनी शुब कामनाओं के साथ एक साइंटिफिक स्टेडी के अनुसार ये रिसर्च में पाया गया कि एक एवरेज व्यक्ति पर सेकंड ट्वेंटी फुटाउंस का प्रकाश प्रवाहीत करता रहता है उसकी तुलना में जो व्यक्ति ध्यान करता है रोज अगर वो प्रेम और शुब भावना इस पर अपने मन को एकागर करता है तो वही ध्यान करने वाला व्यक्ति पर सेकंड लाख फुटाउंस का प्रकाश प्रवाहीत करता रहता है माना एवरेज व्यक्ति की तुलना में पाँच हजार गुणा ज्यादा पावर्फुल एनरजी पावर्फुल तरंगे वो प्रवाहीत करता रहता है इन तरुंगों में इतनी जबर्दस्तर शक्ति आ जाती है जो किसी भी समस्या का समाधान कर सकती है जब हम ये एनरजी विशेश कर परमात्मा का प्यार शुब भावनाए अगर हम इस पर ये एनरजी फोकस करते हैं तो इसकी शक्ति, इसकी ताकत, इसका बल इतना जबर्दस्त बढ़ जाता है कि एक बिमार व्यक्ति को अगर आप ये तरंगे भीशते हैं उनको ये वाइब्स भीशते हैं तो बिमार व्यक्ति की भी हीलिंग एनरजी अच्छी बढ़ जाती है उसके साथ हम देखते हैं कोई असंभव बाते वो संभव हो जाती है मुश्किल बात आसान हो जाती है माइंसेट चेंज हो सकता है इतनी सारी शप्ती उर्जा शुद्ध प्रेव और शुब भावना की तरुंगों में है तो हमें फोकस किस पर करना है ध्यान में परमात्मा का वो पवित्र शुद्ध प्यार अपने अंदर भरना है और हम वो शुद्ध प्यार पवित्र प्यार शुब भावनाओं के रूप में सारे संसार में प्रवाहीत करते रहे करते रहे और मालूम नहीं, ये ध्यान की तरंगे, ये शुब भावनाओं की तरंगे, किसी को क्या दुआ देंगी, कौन सा फल देंगी, उनका बिगड़ा हुआ कारिय ठीक करेंगे, उनका माइंसेट बहुत अच्छा बनाएंगे, मन को शांत कर देंगे, निराश मन को बहुत अच्छ मिशाली करेंगे, तो आज से अपनी उर्जा, अपनी विचार, अपना फोकस, आत्मा के गुण और पर मात्मा के गुण पर फोकस करना शुरू करें ध्यान में, और फिर देखें, उसका जादू, उसका चमतकार, हैपी डेगे कर देखें, अपना शुरू करेंगे